धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। समाजवादी पार्टी के धुआंधार प्रवक्ता माने जाने वाले अनुराग भदौरिया को Gorakhpur ka दामाद यानी जमाई बताते हुए, जी हां, ध्यान से सुनिए, थोड़ा गौर से सुनिए। अनुराग भदौरिया को Gorakhpur ka दामाद यानी जमाई बताते हुए उनकी सास ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी से पुलिस द्वारा किए जा रहे उत्पीड़न पर रोक लगाने की मांग की है। अभी तक जो जानकारी मैंने आपके सामने रखी उसे सुनने के बाद आपके जहन में दो तीन तरीके के सवाल पैदा होने चाहिए और सबसे बड़ा सवाल यही पैदा होना चाहिए कि आखिर किस आधार पर अनुराग भदौरिया को Gorakhpur ka दामाद यानी जमाई बताया जा रहा है। दूसरा सवाल आपके जहन में आना चाहिए कि उनकी सास को किस मामले में पुलिस के उत्पीड़न का डर सता रहा है जिसके चलते वो मुख्यमंत्री से अपील कर रही हैं। तो बोलती हुई तस्वीरों की जबानी पूरी कहानी आपके सामने रखने जा रहा हूं। खबर की शुरुआत होती है 9 दिसंबर को। जी हां, खबर की शुरुआत 9 दिसंबर को उस समय होती है जब लखनऊ के हजरतगंज थाने की पुलिस डुगडुगी बजाते हुए पहुंच जाती है इंदिरा नगर और ये नोटिस चस्पा कर देती है जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं। इस नोटिस में लिखा गया है कि अगर अनुराग भदौरिया ने 30 दिन के भीतर अपने आप को अदालत में या पुलिस के सामने सरेंडर नहीं किया तो उनके इस घर की कुर्की कर दी जाएगी, इनकी उनकी प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया जाएगा। इसके बाद उनकी सास, जो खुद 2 बार की सांसद रह चुकी हैं और आदित्यनाथ योगी के साथ सांसद रह चुके हैं, जैसे कि आप आदित्यनाथ योगी का इतिहास जानते होंगे कि 1998 से 2014 तक वो 5 बार सांसद बने, लेकिन 2014 में यशस्वी ओजस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सत्ता में आने के बाद भी उन्होंने आदित्यनाथ योगी को मंत्री नहीं बनाया 2017 तक। वो तो खैर मुख्यमंत्री 2017 में वो किस तरीके से बन गए सारी दुनिया जानती है, खैर इसमें जाने की जरूरत नहीं है। कुल मिलाकर वो सांसद हैं और उन्होंने आदित्यनाथ योगी से अपील की है अनुराग भदौरिया को Gorakhpur ka दामाद बताते हुए। उन्हीं की जबानी सुन लीजिए।
हाथ जोड़ करके माफी मांग लिया है। और आज तो मैं भी कह रही हूँ माननीय, माननीय योगी जी से कि मैं गोरखपुर की बेटी हूँ, आपके मठ से 14 किलोमीटर की दूरी पर रहती हूँ और वहाँ पर पूर्वांचल में लोगों का जबान ऐसे ही फिसलती रहती है जो ब्रह्मलीन बाबा हो गए हैं। आप जानते हो कि गोरखपुर के लोग भी किस तरह से नाम लेते हैं। तो इस तरह से आप एक बहन के नाते कम से कम हमारा वो दामाद है उसको क्षमा कर दीजिए। मैं आपके साथ दो दो बार लोकसभा में मेंबर भी रही हूँ, तो अगर आप क्षमा कर सकते हैं तो कर दें। समाजवादी पार्टी के होने के नाते आप क्षमा नहीं कर सकते हैं तो कोर्ट में कोर्ट हमारा पक्ष रखेगी और मुझे उम्मीद है कि कोर्ट जो है वहाँ पर हमारा पक्ष रखेगी और कोर्ट हमारी बात सुनेगी। इसी के साथ एक बात और कहना चाहती हूँ, बड़े जोरदार ढंग से कहना चाहती हूँ। 13 तारीख को एफआईआर लिखी गई थी और 14 तारीख को पुलिस हमारे घर पर आ गई, मौका ही नहीं दिया किसी तरह का। 14 तारीख को पुलिस आ गई और यहाँ पर बारह, 10-12 लोग हमारे गेट पर आ गए, 2 लोग ऊपर चले गए और वहां पर जा करके आप पुलिस का कहने लगा कि अनुराग भदौरिया कहाँ है, जोर से चिल्लाने लगे। मैंने कहा कि मुझे तो नहीं मालूम, कि आप तो जानती होंगी। मैंने कहा पेपर में पढ़ा है कि कोई धार्मिक उन्माद की बात लिखी गई है, एफआईआर लिखी गई है, तो आपके पास एफआईआर की कॉपी हो तो आप दिखा दीजिए ताकि हम समझ लें कि क्या क्या एफआईआर में लिखा हुआ है। लेकिन उन्होंने, हम आईपीएस की पत्नी, दो दो बार सांसद, पार्टी में हमारी प्रतिष्ठा है, समाज में हमारे पासी बिरादरी में हमारी एक प्रतिष्ठा है, जाति सूचक शब्दों का बीच में बोल करके आप हमारे समाज को बेइज्जती करना चाहते हो, आप जो है हमें बेइज्जती करना चाहते हो, अनुराग भदौरिया को बेइज्जती करना चाहते हो, हम लोग की प्रतिष्ठा में आप जो है सिर्फ पार्टी के होने के नाते हमारे प्रतिष्ठा में दाग लगाना चाहते हो। अरे ये तो छोड़िए, आजम खान जी का जो भी मुकदमा चल रहा चल रहा, आपने तो उनका वोटर का अधिकार भी छीन लिया। एक तरह से लगता है कि नागरिकता से वंचित कर देंगे, इस तरह से ये कार्रवाई की जाती है। ये सब चुनावों को लेकर के हो रहा है और हम डरने वाले लोग नहीं। आंदोलन में कई बार जेल गए हैं, अनुराग भी डरने वाले नहीं है, जेल भेजना हो तो भेज दो, लेकिन एक सामाजिक और हमारी प्रतिष्ठा को खराब मत करो।
सुन लिया आपने, वो बता रही हैं कि वो आदित्यनाथ योगी के मठ से महज चौदह किलोमीटर दूर की रहने वाली हैं, यानी कि वो गोरखपुर की रहने वाली हैं। आदित्यनाथ योगी के साथ वो दो बार सांसद रह चुकी हैं। यानी आपको ये भी क्लियर हो गया कि अनुराग भदौरिया किस आधार पर जो है गोरखपुर के दामाद हैं, जमाई हैं, और उनकी जो सास है वो किस मामले में अपील कर रही है। हालांकि विस्तार से कुछ चीज़ें हम भी आपको और बता देते हैं। ग्यारह नवंबर का वक्त था, एक टीवी डिबेट चल रहा था। उस टीवी डिबेट में जो है अनुराग भदौरिया ने कोई टिप्पणी कर दी, उसके बाद उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया और उसके बाद आपने सुना होगा उनकी सास के मुताबिक वो बता रही हैं कि चौदह नवंबर को ही उनके घर पर छापेमारी शुरू कर दी गई और अब उन्हें भगोड़ा घोषित कर दिया गया और उनकी कुर्की की जा रही है। देखना दिलचस्प होगा कि जो ये सुशीला सरोज सामने आई हैं अपने दामाद को बचाने के लिए, गोरखपुर के एंगल से जो उन्होंने दुहाई दी है, क्या उस दुहाई का कुछ असर होगा या आजम खान की तरह, नाहिद हसन की तरह, शर्जील इस्लाम की तरह, इरफान सोलंकी की तरह अब समाजवादी पार्टी के जो हिंदू नेता हैं उनकी बैंड बजने जा रही है। मुल्लान तो ठिकाने लग ही चुके हैं। बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूंगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाजत।